हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? आई होप सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो भाई तुम लोगों की जो Mind Map Series चल रही थी जिसमें तुम लोगों का रिस्पॉन्स एकदम बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त आ ही रहा है, ठीक है। उसमें मैं अगला चैप्टर जिसके लिए तुमने कमेंट सेक्शन भर रखा था पूरा का पूरा कि सर इस चैप्टर का Mind Map करा दो, वही लेकर आया हूं जो कि है TRIGONOMETRY, ट्राइगॉन प्लस मेट्रॉन। भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है Class 10th के लिए, क्योंकि देखो Class 10th में तुम लोगों को क्या चाहिए कि अपने कॉन्सेप्ट क्लियर होते रहें और साथ ही साथ क्या हो जाए कि भाई जो Class 10th के बोर्ड के एग्जाम है वहां पर 95% से ऊपर मार्क्स आ जाए, है ना, यही तो तुम्हारा मोटिव है। अब इंपॉर्टेंट चैप्टर क्यों है तुम्हारा TRIGONOMETRY? क्योंकि देखो Class 10th में इसका बेस सेट होगा और क्लास 11 12th इसके बाद अगर आप आगे मैथमेटिक्स कहीं भी पढ़ते हो तुम्हें ये देखने को मिलेगा, ठीक है। और Class 10th के बोर्ड के एग्जाम में ये चैप्टर सबसे ज्यादा मार्क्स का पूछा भी जाता है, ठीक है। मतलब जो सबसे ज्यादा मार्क्स के आने वाले चैप्टर्स है उनमें से एक चैप्टर है TRIGONOMETRY, ये बात सब जानते हैं, ठीक है, ये जगत जाहिर बात है, ये बात सब जानते हैं, ठीक। तो अब बच्चों ये चैप्टर इंपॉर्टेंट होने वाला है और इसे मैं कवर कराऊंगा 30 मिनट में, जहां पर हमारे पास तीन टॉपिक है इस पूरे चैप्टर में जो कि आपके सिलेबस में छोड़े गए हैं। उन तीनों टॉपिक को मैं डिस्कस करूंगा, उन पर बेस एक एक दो दो क्वेश्चन करेंगे ताकि तुम्हारा जो TRIGONOMETRY का पूरा चैप्टर है वो रिवाइज हो जाए, ठीक है। तो बिना कोई देरी के, बिना कोई टाइम निकाले सीधा शुरू करते हैं क्लास कमल सर के साथ। तो चलो भाई, तो सबसे पहले भाई बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। यहां पर देखो भाई हमारे पास जो चैप्टर है TRIGONOMETRY, इसमें अपने पास क्या है, इसमें अपने पास पढ़ने के लिए तीन चीजें हैं। पहला ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, ठीक है। उसके बाद अपने पास आता है एक खाली कॉलम। अब तुम कहोगे सर ये कॉलम खाली क्यों है? क्योंकि जो नाम था वो बहुत बड़ा था और मेरे कॉलम में आ नहीं रहा था, ठीक है। नाम क्या है? Trigonometric ratios for some specific angles, जहां पर हम बात करेंगे किस चीज के बारे में, हमारा 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री के जो एंगल्स हैं इनके लिए हमारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की क्या वैल्यू होती है, ठीक है। और आखिरी टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज। क्या है? ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज। तो हमारे पास तीन ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है जो कि तुम लोगों के सिलेबस में है। तो बिना किसी देरी के, बिना कोई टाइम गवाए सीधा शुरुआत करते हैं हम क्लास की। तो देखो TRIGONOMETRY क्या है? TRIGONOMETRY थी हमारी ट्राइगॉन, अपना अगर हम बात करें TRIGONOMETRY है हमारी ट्राइगॉन प्लस मेट्रॉन, अगर हम यहां से निकालें तो ये क्या आता है हमारे किसी ट्रायंगल को मेजर करने के लिए, या फिर हम बात बोले तो किसी ट्रायंगल की साइड्स और एंगल के बीच में जो रिलेशनशिप होता है उसकी स्टडी को ही हम क्या बोलते हैं, हम TRIGONOMETRY बोलते हैं। और इसका यूज तुम जानते हो वर्ल्ड वाइड आपकी पूरी जिंदगी में कई जगह होता है, और ये सारी चीजें तुम पढ़ोगे भी कौन से चैप्टर में, सम एप्लीकेशन ऑफ TRIGONOMETRY में कि TRIGONOMETRY का यूज होता कहां है, ठीक है। तो अब जो है आज की क्लास में हम TRIGONOMETRY का बेसिक क्लियर करने वाले हैं, मतलब जो तुम्हारा इंट्रोडक्शन टू TRIGONOMETRY वाला चैप्टर है वो बेसिक है बिल्कुल, तो उसी पूरे चैप्टर को हम कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों, कहां से? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के साथ, ठीक है। तो भाई TRIGONOMETRY तुम जानते हो, TRIGONOMETRY कहां यूज होती है भाई? बड़ी बड़ी चीजों की, पहाड़ हो गए तुम्हारे, दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस हो गया, टावर्स हो गए, ठीक है, इवन प्लैनेट और सन और तुम्हारे दो डिफरेंट प्लैनेट्स और उनके जो तुम्हारे क्या होते हैं सैटेलाइट्स के डिस्टेंस वगैरह होते हैं, इन सबको निकालने में भी TRIGONOMETRY का यूज होता है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने तुम्हें ऑलरेडी बताया कि ट्राइगॉन प्लस मेट्रॉन से मिलकर बना है, ठीक है, जहां पर ट्रायंगल, ट्राइगॉन का मतलब है ट्रायंगल, मेट्रॉन का मतलब है तुम्हारा क्या, टू मेजर, ठीक है। Trigonometry is the study of relationship between the sides and angles of the triangle. ये चीज मैं तुम्हें स्टार्टिंग में ही बता चुका हूं, तो ये कहानी हो चुकी है ऑलरेडी खत्म। अब इसके बाद हम आ जाते हैं सीधा अपने मेन चीज पर, जहां से क्वेश्चन निकल कर आता है, ठीक है। क्वेश्चन हमारे तीन टॉपिक में से ये आएंगे, trigonometric ratios, trigonometric ratios for some specific angle and trigonometric identities. तो पहला टॉपिक आता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, क्योंकि अगर TRIGONOMETRY पढ़नी है तो तुम्हें रेशियोज पता होने चाहिए, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या है? तो बेटा देखो, किसी राइट एंगल ट्रायंगल के लिए, किसी राइट एंगल ट्रायंगल के लिए जब हम उस राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स में, किसमें, साइड्स में, मान लो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, जिसका एंगल बी 90 डिग्री है, ठीक है। तो बेटा जब हम एक राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स में, ठीक है, किसमें, साइड्स में, और उसके किसी एक स्पेसिफिक एंगल के बीच में रिलेशनशिप स्टेब्लिश करते हैं, या फिर हम बोले तो जब हम किसी एंगल्स की साइड्स के रेशियो और उसके एंगल्स के बीच में क्या करते हैं, अपना रिलेशनशिप स्टेब्लिश करते हैं, तो वहां पर हमारे पास बनते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। जैसे कि तुमने स्टार्टिंग में पढ़ा TRIGONOMETRY क्या है, the study of the relationship between the sides and angle of a right angle triangle, ठीक है। तो बच्चों अगर मैं यहां पर यह बोल दूं कि हमारा एंगल ए, एंगल ए अगर हमारा क्या है, एंगल ए अगर हमारा थीटा है, एंगल ए क्या है, एंगल ए हमारा थीटा है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना किसी राइट एंगल ट्रायंगल में बहुत बेसिक सी चीज है, अगर ये क्लियर हो गई तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आधा क्लियर हो जाएगा। देखो किसी भी ट्रायंगल में आपका जो 90 डिग्री होती है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में जो 90 डिग्री वाला एंगल होता है उसके अपोजिट साइड हाइपोटेन्यूज होती है, लेकिन आपका जो परपेंडिकुलर और बेस होता है वो चेंज हो जाता है अगर आप किसी राइट एंगल ट्रायंगल में एंगल चेंज करते हो। जैसे कि अगर मान लो यहां पर मैं एंगल ए के लिए एंगल ए के लिए अगर मैं परपेंडिकुलर और बेस निकालूं तो क्या होगा, एंगल ए के अपोजिट साइड परपेंडिकुलर होगी और इसकी साइड वाली साइड बेस होगी। लेकिन अगर एंगल सी के लिए अगर मैं बात करता हूं, इस एंगल सी के लिए अगर मैं बात करता हूं तो क्या होगा, एंगल सी के अपोजिट साइड यानी कि ये वाली साइड क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी, और एंगल सी के लिए ये वाली साइड हमारी बेस होगी। तो इस चीज को याद रखना कि जब आप TRIGONOMETRY में क्या करते हो, किसी राइट एंगल ट्रायंगल में आप अपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालने जाओगे तो जिस एंगल के रिस्पेक्ट में आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल रहे हो उस एंगल के रिस्पेक्ट के अकॉर्डिंग ही आपका क्या होगा, परपेंडिकुलर और बेस चेंज होते रहेंगे। अब टोटल यहां पर हमारे पास मिलाकर छह क्या होते हैं, छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, sine, cos, tan, cot, sec और कॉसेक। ठीक है, तो भाई देखो यहां पर हम थीटा के लिए यानी कि एंगल ए के लिए हमारे सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज फाइंड आउट करेंगे। जहां पर सबसे पहला ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज आता है परपेंडिकुलर साइन थीटा। तो साइन थीटा की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो यहां पर देखो थीटा के लिए परपेंडिकुलर क्या है, बीसी अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या है, एसी। ठीक है, ऐसे ही आपका cos theta base upon hypotenuse. ठीक है, यहां पर बेस क्या है हमारा, एबी अपॉन में एसी। फिर टेन थीटा आता है हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर है बीसी अपॉन एबी। फिर कॉसेक थीटा आता है, तो देखो कॉसेक थीटा क्या होता है बच्चों, ये साइन थीटा का उल्टा होता है। Cosec theta is equal to one upon sine theta होता है। अगली अगली स्लाइड में रिलेशन भी दिखाऊंगा मैं। तो कॉसेक थीटा होता है हर, क्या, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर यानी कि एसी अपॉन बीसी। फिर सेक थीटा ये क्या होता है बच्चों, ये होता है हमारा वन अपॉन कॉस थीटा यानी कि कॉस का उल्टा, तो हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस यानी कि एसी अपॉन एबी। और लास्ट में आता है हमारे पास कॉट थीटा जिसकी वैल्यू होती है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो बेस की वैल्यू क्या हो गई एबी, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या हो गई हमारी बीसी। ठीक है, अब यहां पर अगर मैं तुम्हें बताऊं, इसे याद करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, इन सारे फॉर्मूलाज को याद करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जिनमें से मुझे जो पर्सनली पसंद है क्योंकि मुझे यही याद रहता है हमेशा, पीले बेटा पीले हरी हरी बोतल। ठीक है, पीले बेटा पीले हरी हरी बोतल, इसका मतलब ये नहीं कि मैं हरी हरी बोतल पीता हूं, ठीक है, मुझे याद रहता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हरी हरी बोतल पीता हूं, मैं हरी हरी बोतल के नाम पर सिर्फ माउंटेन ड्यू पीता हूं, ठीक है ना, तो चल मारो। ठीक, तो भाई देखो यहां पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले क्या आ गया, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये वैल्यू किसकी हो गई, साइन की।
ठीक है। उसके बाद बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये वैल्यू किसकी हो गई, कॉस थीटा की, और लास्ट में परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये वैल्यू किसकी हो गई, टेन थीटा की, ठीक है। टेन थीटा को पलट दोगे बेस अपॉन परपेंडिकुलर हो जाएगा cot theta, hypotenuse upon base हो जाएगा हमारा सेक थीटा, और हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर हो जाएगा हमारा कॉसेक थीटा, ठीक है। तो पीले बेटा पीले हरी हरी बोतल, इससे तुम याद कर सकते हो, या फिर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इससे भी याद कर सकते हो, या फिर एक और भी है जो कि वैसे तो मुझे नहीं बोलना चाहिए लेकिन ठीक है मैं बोल देता हूं, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा करके भी एक है, ठीक है, जिसका भी तुम अगर याद करना चाहो इससे भी, ठीक है, तो याद कर सकते हो। तीनों के तीनों ही हमारे क्या है, TRIGONOMETRY के एक इस सारे फॉर्मूलाज को याद करने की एक छोटी सी क्या है, ट्रिक है, ठीक है। अब देखो बच्चों ये हो गया हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। इन रेशियोज के बीच में कुछ रिलेशन है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, तुम्हारा sine theta is equal to होता है one upon cosec theta, cos theta is equal to होता है वन अपॉन सेक थीटा, और tan theta is equal to होता है वन अपॉन कॉट थीटा। यहां पर हमारे पास आएगा वन अपॉन कॉट थीटा, क्या आएगा, वन अपॉन कॉट थीटा। एक सेकेंड, तो ये है हमारा क्या बच्चों, one upon cot theta. Tan theta is equal to होता है हमारे पास वन अपॉन कॉट थीटा, ठीक है। उसके बाद बच्चों हमारे पास दो रिलेशन और है कि सबसे पहले हमारा जो टेन थीटा होता है उसकी value sine theta upon cos theta भी होती है, और वही है कि टेन थीटा को पलट के लिख दोगे तो कॉट थीटा आ जाएगा, तो कॉट थीटा की वैल्यू हमारी cos theta upon sine theta भी होती है, ठीक है। तो ये तुम्हारा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज और उनके बीच में जो रिलेशन है वो स्टेब्लिश हो गए हैं, एक बार देख लो सारी चीजें, ठीक है। ये सबको चमका के नहीं चमका, जल्दी से बताओ भाई, चमका के नहीं चमका, क्लियर है, आगे समझ में, आगे चले अब, चलो देखो भाई आगे आ जाते हैं सीधा, फिर हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा some specific angles, trigonometric ratios for some specific angle. यहां पर देखो तुम्हारे पास पढ़ने के लिए क्या है, पूरी की पूरी ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल है, ठीक है, जहां पर हम zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और 90 डिग्री के लिए सारे के सारे trigonometric ratios sine, cos, tan, cot, sec, cosec, इन सब की वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। क्योंकि Class 10th में हमें खाली एक्यूट एंगल्स के लिए ही क्या पढ़ने हैं, हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़ने हैं। तो हम जीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच तक के एंगल्स के लिए क्या निकाल लेते हैं, अपना ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। अब ये जो टेबल है इसे याद करने की एक ट्रिक है जो कि मैं बता रहा हूं, वो याद कर लो, ठीक है। एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है, जिस बच्चे को याद हो जाएगी उसकी चांदी हो जाएगी। अगर मान लो तुम्हें याद नहीं होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू, ठीक है, तो मेरे हिसाब से तो पहली बात तो तुम्हें याद होनी चाहिए, ठीक है। इन केस तुम्हें याद नहीं हो रही है तो इस ट्रिक से तुम एग्जाम में पेपर के पीछे बना, कॉपी के पीछे अपनी जो तुम्हारी नोटबुक होगी, एग्जाम बुक होगी, उसके पीछे बना सकते हो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल को। सबसे पहले क्या करो, अपना सारे के सारे एंगल लिखो, जीरो डिग्री, ठीक है, उसके बाद थर्टी डिग्री, थोड़ा तेज करेंगे बच्चों इसे अब हम। ये हो गया हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, उसके बाद sixty degree, at last ninety degree, ठीक है। ये याद करने की बस एक ट्रिक है, ये कोई वैसी ट्रिक नहीं है प्रोफेशनल, बस याद करने के लिए मैं तुम्हें ट्रिक बता रहा हूँ ये वाली, तो याद कर लेना इससे अपनी ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल, ठीक है। यहां पर तुम्हारे पास आ जाएगा साइन थीटा, ठीक, कॉस थीटा और टेन थीटा। मैं इन तीनों की वैल्यूज निकालना सिखा रहा हूं, इन तीनों को आपस में पलटकर तुम क्या कर सकते हो, इन तीनों को आपस में पलटकर तुम सेक, साइन को पलटकर कॉसेक की वैल्यू, कॉस को पलटकर सेक की वैल्यू और टेन को पलटकर कॉट की वैल्यू आराम से निकाल सकते हो। तो देखो इसकी सिंपल सी ट्रिक है, सबसे पहले साइन की टेबल तैयार करेंगे। साइन की टेबल तैयार करने के लिए क्या करोगे, जीरो से नंबर लिखने शुरू करोगे, zero zero one two three and four, ठीक है। जीरो से नंबर लिखने स्टार्ट करें, जहां तक जाएंगे लिख दो बस, ठीक है। उसके बाद सबको फोर से डिवाइड कर दो, zero by four, one by four, two by four, three by four और फोर बाय फोर, ठीक है। उसके बाद इनका स्क्वायर रूट कर दो सबका। ये जस्ट एक ट्रिक है, ठीक है। तो अब देखो वैल्यू क्या आएगी, जीरो बाय फोर कितना होगा, जीरो, जीरो का स्क्वायर रूट करोगे जीरो आ गया, चलो जी, ठीक है। इसके बाद वन बाय फोर, तो देखो वन को रूट से बाहर निकालेंगे वन आ गया, और फोर को स्क्वायर रूट से बाहर निकालेंगे तो क्या आ गया वन बाय टू, ठीक है। टू बाय फोर, टू से फोर डिवाइड हो जाएगा, वन बाय टू आ गया। वन बाय टू का मतलब क्या है कि वन को रूट से बाहर निकाला तो वन और रूट टू हमारा ऐसे ही आ गया, तो वन अपॉन रूट, ठीक है। रूट थ्री हमारा ऐसे ही रहेगा, फोर को रूट से बाहर निकालेंगे तो ये आ जाएगा टू, ठीक है। फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, अपनी वैल्यू आ गई वन, तो स्क्वायर रूट वन की वैल्यू, स्क्वायर रूट वन की वैल्यू हो गई वन, ठीक। तो तुम्हारी साइन की टेबल जो है वो तैयार हो गई। साइन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो, साइन थर्टी डिग्री की value one by two, sine forty five degree की value one upon root two, sine sixty degree की वैल्यू कितनी रूट थ्री अपॉन टू और साइन नाइनटी डिग्री की वैल्यू कितनी हो गई हमारी वन। अब जब ये टेबल तैयार हो गई, ये टेबल तैयार होने के बाद तुम आराम से क्या कर सकते हो, जब तुम्हारी साइन की टेबल तैयार हो गई उसके बाद कॉस की टेबल तैयार करना कोई बड़ी बात नहीं है। कैसे, बस क्या करो, अपनी साइन की टेबल को इस साइड से लिखना शुरू कर दो। सबसे पहले क्या आ रहा है वन, उसके बाद क्या है रूट थ्री अपॉन टू, उसके बाद क्या है वन अपॉन रूट टू, उसके बाद क्या है वन अपॉन टू और उसके बाद क्या है जीरो। खत्म बात। ये बन गई तुम्हारी कॉस की टेबल। कॉस की टेबल तैयार हो गई।
कॉस की टेबल तैयार होने के बाद क्या करो, अपना टेन की टेबल निकाल लो। तुम वैल्यू जानते हो टेन की क्या होती है, tan theta is equal to sine theta upon cos theta होता है। तो टेन जीरो डिग्री की value sine zero degree upon cos zero degree, तो जीरो अपॉन वन कितना हो गया, जीरो, ठीक है। टेन थर्टी डिग्री की value sine thirty degree upon cos thirty degree, तो यानी कि one upon two upon root three upon two, तो ये हो जाएगा वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है। ऐसे ही one upon root two upon one upon root two, ये हो जाएगा अपना वन, ठीक है। Root three upon two upon one upon two, ये हो गया कितना, रूट थ्री, ठीक है। और वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा, देखो किसी नंबर को जीरो से जब आप डिवाइड करते हो तो क्या आता है, उसकी वैल्यू आती है नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड। तो बेटा देखो अब ये क्या बन गई, ये बन गई तुम्हारी साइन कॉस टेन की ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल। अब साइन को पलट लो तो तुम्हारे पास कॉसेक की बन जाएगी। देखो कॉसेक जीरो डिग्री की वैल्यू क्या होगी, जीरो अपॉन वन को लिखोगे वन अपॉन जीरो, तो तुम्हारे पास कितना आ गया, not defined. Cosec thirty degree की वैल्यू होगी वन अपॉन टू को पलट कर लिखोगे तो टू अपॉन वन यानी कि टू। कॉसेक फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होगी root two, cosec sixty degree की वैल्यू होगी टू अपॉन रूट थ्री और कॉसेक नाइनटी डिग्री की वैल्यू होगी वन। सेम इसी तरीके से आप सेक को पलटकर, मतलब कॉस को पलटकर सेक की वैल्यू और कॉट टेन को पलटकर कॉट की वैल्यू निकाल सकते हो। तो ये एक ट्रिक है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल बनाने की। आई होप तुम सबको अच्छे समझ में आ गई होगी, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसमें खाली यही है हमारे पास, जो how to learn trigonometric ratios for some specific triangle है, उसमें खाली यही है कि तुम्हें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यूज याद होनी चाहिए और उससे बेस्ड तुम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओ, बस बाकी और कुछ नहीं है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास लास्ट टॉपिक आ जाता है जो कि है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, ठीक है, जिसमें से पहली वाली आइडेंटिटी का प्रूफ तुम्हारे सिलेबस में है जो कि बहुत ही सिंपल है। कैसे मैं बता देता हूं। देखो कुछ नहीं करना तुम्हें, तुम्हें एक राइट एंगल ट्रायंगल लेना है ए बी सी, जिसमें ये एंगल 90 डिग्री है। प्रूव कैसे करना है उसका ट्रिक बता वो बता रहा हूं, ठीक है। तो 90 डिग्री है, तुम क्या लगा सकते हो, तुम्हें पाइथागोरस थ्योरम आती है। क्या वो कहती है भाई पाइथागोरस थ्योरम, कि हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर होगा वो बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल होगा, ठीक है। यानी कि हमारा एसी का स्क्वायर ट्रायंगल एबीसी में एसी का स्क्वायर इज इक्वल टू हो जाएगा AB square plus BC square के, ठीक है। अब यहां पर क्या करो, इस पूरी इक्वेशन को एसी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, ठीक है। तुम्हारे पास बनेगा one is equals to A B upon AC का whole square, BC upon AC का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब इस राइट एंगल ट्रायंगल में एंगल ए के लिए क्या करो, साइन ए और कॉस ए की वैल्यू निकालो। तो तुम जब साइन ए की वैल्यू निकालोगे तो वो आएगा बी सी अपॉन ए सी, जिसे तुम क्या करोगे, इस इक्वेशन में बदल दोगे। और जब तुम निकालोगे कॉस ए की वैल्यू तो वो आएगा हमारे पास ए बी अपॉन ए सी, जिसे तुम इस इक्वेशन में बदल दोगे। तो तुम्हारे पास अपने आप निकल कर आ जाएगा sine square A plus cos square A is equals to one. ठीक है, अब ये तो हो गया प्रूव करने का तरीका। आइडेंटिटी क्या होती है जो कि यार याद होनी चाहिए चीज की। आइडेंटिटी क्या होती है कि किसी भी एल्जेब्रिक इक्वेशन, ऐसी कोई भी एक ऐसी एल्जेब्रिक इक्वेशन जो कि अपने वेरिएबल की हर एक वैल्यू के लिए क्या हो, अपने वेरिएबल की हर एक वैल्यू के लिए क्या हो, वो बिल्कुल ट्रुथ हो, ठीक है, वो सेटिस्फाइड हो, तो वो हमारी होती है आइडेंटिटी। जैसे कि आपने एल्जेब्रिक आइडेंटिटी पढ़ी है, x प्लस वाई का whole square is equal to x square plus two x y plus y square. तो यहां पर आप x और y की वैल्यू कुछ भी रख दो, कुछ भी रख दो, हमेशा जो वैल्यू निकल कर आएगी वो x square plus two x y plus y square के फॉर्म में ही आएगी। तो ये क्या है, ये एक आइडेंटिटी है। सेम ऐसे ही बच्चों ये तीनों आइडेंटिटी है, जिनमें से सबसे पहली आइडेंटिटी है sine square A plus cos square A is equals to one. ठीक है, इसे लिखने के अपने पास दो तरीके और हैं, जिसमें से आप पहले वाले तरीके से लिख सकते हो कि sine square A is equals to one minus cos square A, ठीक है, और हमारा दूसरा तरीका है कि cos square A is equals to one minus sine square, है ना। ठीक, दूसरी वाली जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है वो है sec square A minus tan square A is equals to one. ठीक है, अब इसके लिए स्पेसिफिक कर दिया गया है कि ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है वो वैलिड होगी कहां पर, खाली अभी के लिए, Class 10th के लिए तुम्हें यहीं तक समझना है कि जो एंगल ए है, ठीक है, यानी कि जो आपका एंगल ए है उसकी वैल्यू जीरो डिग्री से बड़ी या उसके बराबर हो सकती है और 90 डिग्री से छोटी रहेगी। ठीक है, दूसरी वाली जो तुम्हारी आइडेंटिटी है वो ए की किन वैल्यूज के लिए, जीरो या फिर जीरो डिग्री से बड़ी और 90 डिग्री से 90 डिग्री से छोटी वैल्यूज के लिए ही क्या है, ये आइडेंटिटी वैलिड है। ठीक है, इसे लिखने के भी बच्चों हमारे पास दो और तरीके हैं। जैसे कि सबसे पहला तो आ जाता है कि sec square A is equals to one plus tan square A, ठीक है, और दूसरा आ जाता है हमारा कितना, ये आ जाता है हमारा tan square A is equals to sec square A minus one. ठीक है, ये हमारी हो गई दूसरी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। अब तीसरी की बात कर लेते हैं, जो तीसरी और लास्ट है, ठीक है, वो क्या है, cosec square A minus cot square A is equals to one. और इसे भी बच्चों क्या दिया गया है, एक रेंज में रख दिया गया है, एक लिमिट में रख दिया गया है कि भैया जीरो डिग्री एंगल से बड़ा एंगल होना चाहिए और 90 डिग्री या उसके इक्वल होगा तो चलेगा। ठीक है, तो अगर ए की वैल्यू इन इसके बीच में लाई कर रही है तो आपकी आइडेंटिटी बिल्कुल ट्रू हो जाएगी। ठीक है, यहां पर आप इसे भी दो तरीकों से लिख सकते हो। सबसे पहला कॉसेक स्क्वायर ए, बल्कि नेक्स्ट पेज पे ही लिख लेते हैं, यहां पे दिक्कत होगी, तो आप इसे लिख सकते हो Cosec square A is equals to one plus cot square A, और दूसरा आप लिख सकते हो cot square A is equals to cosec square A minus one. तो बेटा देखो, इसके साथ जो तुम्हारी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी और ये जो बाकी के टॉपिक थे, तीनों टॉपिक मैंने तुम्हें समझा दिए हैं अच्छे से, तीनों टॉपिक मैंने तुम्हें अच्छे से समझा दिए हैं, जहां पर मैंने तुम्हें trigonometric ratios, some specific angle, trigonometric ratios for some specific angle और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी तीनों अच्छे से समझा दिए। अब बस हमें क्या करना है, इन पर बेस कुछ क्वेश्चन करने हैं, तो सीधा कुछ क्वेश्चंस पर चलते हैं जल्दी से। देखो जैसे कि एक सिंपल सा क्वेश्चन तुम्हें गिवन है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में तुम्हें क्या गिवन है, ए बी, ए सी और बी सी की वैल्यू गिवन है। एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें तुम्हें A B, A B and C, तो यहाँ पे गिवन है कि if in a right angle triangle right angle at C, तो इन्होंने बोला है कि ये जो है ये राइट एंगल एट सी पर, ठीक है, ये सी पर राइट एंगल्ड है, ठीक है। हमसे कह रहा है A B is equals to है थर्टीन सेंटीमीटर, ये थर्टीन सेंटीमीटर है, ठीक है। A C is equals to है फाइव सेंटीमीटर, ये फाइव सेंटीमीटर है, और B C is equals to है ट्वेल्व सेंटीमीटर। चलो जी, हमसे कह रहा है find the value of sine A, तो यानी कि हमें क्या करना है बच्चों, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो एंगल ए के लिए साइन ए, तो एंगल ए के लिए हमें क्या करना है, एंगल ए के लिए हमें साइन की वैल्यू निकालनी है। साइन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो एंगल ए के लिए परपेंडिकुलर क्या होगा, इसकी अपोजिट साइड, यानी कि ये रही बीसी अपॉन हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज तो फिक्स रहती है भैया, 90 डिग्री के अपोजिट साइड को ही हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, तो ये हो गया A B, B C upon A B. B C की वैल्यू है 12, ए बी की वैल्यू है 13, तो 12 अपॉन 13 हमारे क्या आ गया, आंसर हो गया। हमेशा याद रखना साइन थीटा की वैल्यू जो होती है वो वन से बड़ी कभी नहीं होगी, साइन थीटा की वैल्यू हमेशा वन से छोटी होगी, इस पॉइंट को याद रखना। तो 12 अपॉन 13 कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option number C is absolutely correct. तुम लोग भी हाथों हाथ क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहो और मुझे कमेंट्स में आंसर बताते रहो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब ये वाला क्वेश्चन तुम लोग बताओ मुझे सॉल्व करके। अगर साइन थीटा की वैल्यू है कितनी, साइन थीटा की वैल्यू गिवन है हमें कितनी, A upon B, sine theta is equals to है ए अपॉन बी के, तो find out the value of cos theta. बताओ कैसे सॉल्व करोगे इसे। दो तरीके हैं, या तो ट्रायंगल बना लो, लेकिन हम ट्रायंगल बना के क्यों अपना टाइम खराब करें, क्योंकि हमें तो ये क्वेश्चन वन मार्क में मिला है, तो वन मार्क में तो इस क्वेश्चन को हम किससे, आइडेंटिटी से सॉल्व कर सकते हैं। क्या आइडेंटिटी होती है हमारे पास, cos square theta, cos square theta plus sine square theta, sine square theta is equals to one होता है। हमें किसकी वैल्यू चाहिए, हमें वैल्यू चाहिए हमारी किसकी, कॉस थीटा की। तो कॉस थीटा की वैल्यू यहां से निकाल लो, तो cos square theta is equals to हो जाएगा अपने पास Theta is equal to हो जाएगा one minus sine square theta. ठीक है, दोनों साइड का रूट कर देंगे, अपने पास क्या वैल्यू आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी cos theta is equals to, cos theta is equals to square root के अंदर one minus sine square theta. अब आप जानते हो साइन थीटा की वैल्यू आपको गिवन है ए अपॉन बी, वैल्यू यहां पर पुट कर दो, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। Cos theta is equals to हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर one upon sine square theta, a upon b का होल स्क्वायर। ठीक है, सॉल्व करेंगे, यहां से आ जाएगा cos theta is equals to square root के अंदर one minus a square upon b square. ठीक है, एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर b square minus a square upon b square. ये लो, तो ये हो गई तुम्हारी कॉस थीटा की वैल्यू। सिंपल क्वेश्चन था, आराम से सॉल्व हो गया। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा, b square minus a square upon b. बल्कि हाँ, यहाँ पे हमने क्या करा, यहाँ पे आप एक चीज और कर सकते हो, इस नीचे वाले जो बी स्क्वायर है इसे रूट से बाहर निकाल लो। ये जो नीचे वाला बी स्क्वायर है इसे रूट से बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा b square minus a square upon, ये लो, ये भी आंसर गलत नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन में ये दे रखा था तो हम इसे ही लेंगे। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, option number A, b square minus a square upon b, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन तुम लोग खुद से करोगे, मैं ट्रिक बता देता हूं। तुम्हें यहाँ पर दिख रहा है five ten tan square minus five sec square, तो यहाँ पर तुम क्या करोगे, इसमें से फाइव को कॉमन लोगे, तुम देखोगे तुम्हारे पास बनेगा tan square minus sec square, लेकिन जो तुम्हारी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है वो क्या है, वो है sec square A minus tan square A is equals to one. और तुम्हारे पास क्या बनेगा, जब तुम फाइव कॉमन लोगे तुम्हारे पास बनेगा tan square A minus sec square A. तो तुम क्या करोगे, फाइव ना कॉमन लेकर माइनस फाइव कॉमन लेना, माइनस फाइव कॉमन लोगे तो ये क्या बन जाएगा, plus sec square A minus tan square A. ठीक है, तो minus five into sec square A minus tan square A बन जाएगा। Sec square A minus tan square A की जगह पर तुम वन रख दोगे तो माइनस फाइव इंटू वन कितना हो जाएगा, माइनस फाइव, आंसर आएगा बी। ठीक है, चलो तो ये क्वेश्चन अपने आप कर लेना, इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, अब थोड़े सही वाले क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन है, prove the following identity where the angles involved are acute angle. सीधी सी बात है, एक्यूट एंगल्स की बात होगी Class 10th में। ठीक है, for the which expressions are defined, मतलब हमें क्या करना है, हमें ये प्रूव करना है जो गिवन है, हमें वैल्यू गिवन है यहाँ पर sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta. अब यहां पर हमें क्या करना है, इसे वैल्यू लेकर आनी है टेन थीटा के इक्वल। तो देखो यार, TRIGONOMETRY के क्वेश्चन में जो ये प्रूफ वाले क्वेश्चन है ना, इनमें दो चीजें देखा करो, या तो तुम्हें डायरेक्ट कोई ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी बनती हुई दिख जाए, ठीक है, जो कि यहां पे अभी हो नहीं रहा है, ठीक है, नहीं तो तुमने जितनी भी मैथ्स पढ़ी है उसमें से तुम यहां पर क्या लगा सकते हो, तुम वो सोचो।
सोचो यहाँ पे क्या लगा सकते हो, वर्स्ट केस सोचो कि यहाँ पे क्या लग सकता है, सोच के देखो। जब पापा कहते हैं ना कि हाँ बेटा वो आ तुझसे बात करनी है रात को, और उसके बाद तुम्हारी जिंदगी भर के जितने तुमने कांड करे होते हैं वो सारे तुम्हारे दिमाग में आ जाते हैं, है ना। तो सेम उसी तरीके से जब TRIGONOMETRY का क्वेश्चन दिखे और वहां पर कोई आइडेंटिटी ना लग रही हो तो सोचो पूरी मैथमेटिक्स जिंदगी भर में जितनी पढ़ी है उसमें से क्या लग सकता है। यहाँ पे देखो, यहां पर मुझे कुछ नहीं दिख रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा, सिर्फ एक चीज दिख रही है कि ऊपर से साइन कॉमन आ रहा है, नीचे से कॉस कॉमन आ रहा है। तो बस यही करेंगे, ऊपर से कॉमन ले लो साइन थीटा, अंदर क्या बनेगा साइन थीटा में से साइन थीटा कॉमन ले लिया वन, और टू साइन क्यूब थीटा में से साइन थीटा कॉमन लेंगे तो टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, अपॉन नीचे से आ रहा है कॉस थीटा कॉमन। यहां पर क्या बनेगा टू कॉस क्यूब थीटा में से कॉस थीटा कॉमन लेंगे तो two cos square theta minus cos theta में से कॉस थीटा कॉमन लिया वन। तो देखो sine theta upon cos theta क्या बन गया, sine theta upon cos theta तो बन गया टेन थीटा। ये लो, ये तो निकल के आ गया जो चाहिए था। आगे वाले को सॉल्व कर लो, यहां पर क्या बनेगा देखो, ये बनेगा वन माइनस टू इंटू, अब क्या हो रहा है, नीचे वाली जो टर्म है वो कॉस में है, ऊपर वाली टर्म साइन में है, तो या तो नीचे वाली को साइन में बदलो या ऊपर वाली को कॉस में बदलो। आसान है बदलना, ऊपर वाली को मैं कॉस में बदल देता हूं। साइन स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, one minus cos square theta, तो two into one minus cos square theta upon two cos square theta minus one, ठीक है। सॉल्व कर लो, क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ये बच्चों वाला क्वेश्चन है। देखो ये हो जाएगा अपने पास tan theta into one minus two के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो ये हो जाएगा अपने पास माइनस टू, और माइनस टू की multiply minus cos square theta में करेंगे तो ये हो गया minus two minus minus plus two cos square theta upon में है अपने पास two cos square theta minus one. तो देखो ऊपर क्या बन गया, tan theta into two cos square theta, one minus two करेंगे minus one upon two into cos square theta minus one. Two into cos square theta से माइनस वन से two into cos square theta minus one खत्म, हमारे पास वैल्यू निकल कर आ गई कितनी, टेन थीटा, जो कि किसके इक्वल है, आर एच एस के इक्वल है। खत्म, सिंपल क्वेश्चन हो गया, खत्म, गुड बाय, गया टाटा, ठीक है। अब आ जाओ जरा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक। अब देखो ये वाला क्वेश्चन तुम लोगों को खुद करना है, इसमें खुद सोचो कि तुम क्या कर सकते हो वर्स्ट केस सिनेरियो। यहां पर भी a प्लस बी का होल स्क्वायर खुल रहा है, यहां पर भी a प्लस बी का होल स्क्वायर खुल रहा है, खोल दो a प्लस बी का होल स्क्वायर दोनों जगह पे। यहां पे देखो two into sine A cosec A आएगा, साइन ए से कॉसेक ए कट जाएगा, टू बचेगा। यहां पर two into cos A sec A आएगा, कॉस ए से सेक ए कट जाएगा, टू बचेगा, टू प्लस टू फोर हो गया। Sine square A plus cos square A हो जाएगा तुम्हारा वन, फोर प्लस वन फाइव आ गया, ठीक है। और कॉसेक स्क्वायर ए और सेक स्क्वायर ए को तुम क्या लिख सकते हो, कॉसेक स्क्वायर ए को तुम लिख सकते हो one plus tan square A, sorry one plus cot square A, और सेक स्क्वायर ए को लिख सकते हो one plus tan square A, ठीक है। तो one one two, five plus two seven, तुम्हारे पास आ जाएगा seven plus tan square A plus cot square A. पूरा क्वेश्चन मैंने वर्बली सॉल्व कर दिया क्योंकि मुझे ध्यान है कैसे सॉल्व करना है। तुम लोग प्रैक्टिस करोगे तो तुम भी कर पाओगे, ठीक है। तो जितने क्वेश्चन आज की क्लास में कराए हैं, जितनी चीजें तुम्हें आज की क्लास में पढ़ाई हैं, उन सबको क्या करना है भाई, अब तुम्हें रिवाइज करना है। आज के इस Mind Map को मैं यहीं पर खत्म करता हूं, मिलते हैं सीधा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय।